एक बार एक बड़ा, काला भूखा कौवा भोजन की तलाश में इधर उधर उड़ रहा था। उसने जमीन पर पड़ी रोटी का एक बड़ा टुकड़ा देखा और उसे अपनी चोंच में उठा लिया। फिर वह उड़कर पास के एक पेड़ के पास गया और उसकी शाखा पर बैठ गया। वह खुशी से रोटी को खा रहा था। पास से गुजर रही एक लोमड़ी ने देखा कि कौवा अपनी चोंच में रोटी लिए हुए पेड़ पर बैठा है। लोमड़ी ने मन ही मन सोचा, मम्मम, वह रोटी बहुत स्वादिष्ट लगती है। मुझे इसे कौवे से निकालने का उपाय खोजना होगा। लोमड़ी पेड़ के पास गई और बोली, ओह कौवा, आज तुम बहुत सुंदर लग रहे हो। आपके पंख बहुत चमकदार और जगमगाते हैं। आप पक्षियों के राजा की तरह दिखते हैं। मुझे यकीन है कि आपकी आवाज़ भी बहुत सुंदर होगी। कौवा उसकी प्रशंसा सुनकर प्रसन्न हुआ, लेकिन उसकी चोंच में रोटी के कारण वह एक शब्द भी नहीं कह सका। लोमड़ी ने आगे कहा, हे पक्षियों के राजा, क्या मुझे आपकी गाते हुए आवाज़ सुन सकती हूँ? मैं सबसे धन्य लोमड़ी बनूंगी। कौवा, जिसने।